उत्तर प्रदेश के नौजवानों का विरोध, उत्तर प्रदेश के किसानों का विरोध, उत्तर प्रदेश के बेरोजगारों का विरोध, तुम्हारे बाबा को ना थूक के चटा दिया। अरे कम से कम सोच समझ के कानून बनाया करो, अनपढ़ जैसी काम करते हो। कोई अगर नया कानून बनाना है तो कम से कम दस वकील बैठा लिया करो। अभी तक तो लोग फेंकू बोलते थे, फेंकू, लेकिन अब फेंकू नहीं रह गए, अब ये तो बेचू बन गए, बेचू। इनके बाप की है क्या किसानों की जमीन? अरे अंधभगत कन खजूरों कहाँ हो, आ जाओ, आज तुम्हारे मोदी की बाट लगानी है। ये तुम्हारा जो मोदी है ये तो रेल भी बेच दिया, ट्रेन भी बेच दिया, एयरपोर्ट भी बेच दिया, अस्पताल भी बेच दिया, अब साथ में तो देश भी बेचना बाकी रह गया है और वह भी बेच देगा। आज अभी आप लोगों ने सुना होगा कि अभी जो है अध्यादेश लाया गया है, किसानों के लिए अध्यादेश लाया गया है, नई एग्रीकल्चर नीति लाई गई है, लेकिन वह नई एग्रीकल्चर नीति वह किसान विरोधी नीति है। आपने देखा होगा कि जिस तरीके से पूरा किसान इस समय आंदोलन कर रहा है, वहीं अंधभगत क्या कर रहे हैं, ये कनखजूरे अंधभगत आज जो है ये बंदर बन चुके हैं, बंदर, ये बंदरों की तरह खुजली कर रहे हैं और इनका खुजलाते खुजलाते जो है वो पिछवाड़ा इनका लाल हो चुका है इन बंदरों का। आज बंदर बन चुके हैं। और मैं ये कहूँगा खास करके कि जो अंधभगत टाइप के लोग हैं ना, ये अंधभगत कनखजूरे अपनी जो है पिछवाड़ा खजुलाएं अपने घर बैठ के, और अगर शायद यहाँ आएंगे ना तो हम इतना खुजला देंगे कि इनकी तीन पुश्त, इनकी तीस पुश्त, तीन पुश्त जो है वो खुजली करते करते परेशान हो जाएगी। अभी जितने मेरे क्रांतिकारी साथी हैं मैं उनसे आग्रह करूंगा कि आप लोगों को जोड़ते रहें और फटाफट इसको जो है आगे बढ़ाते रहें और लोगों तक पहुंचाते रहें, क्योंकि आज अंधभक्तों की खैर नहीं है। आज अंधभक्तों का पिछवाड़ा लाल करना है बंदर की तरह, क्योंकि ये बंदर, ये बंदर हैं, ये कभी इस डाल पर, कभी उस डाल पर, कभी उस डाल पर, कभी उस डाल पर, ये बंदर हैं बंदर, क्योंकि ये बंदरों की औलाद हैं। आज चाहे उत्तर प्रदेश की सरकार हो और चाहे केंद्र सरकार हो, ये प्रयोगशाला बना लिए हैं, एक कानून बनाते हैं, जब उसका विरोध होता है तो फिर उस कानून को ख़त्म कर देते हैं। अभी इन्होंने नई किसान नीति बनाई है जिसमें इन्होंने क्या किया है कि मंडी से बाहर भी फसल की खरीदारी होगी। अरे कुकुरमुत्तों, मंडी से बाहर मंडी काहे के लिए बनाई गई थी? लेकिन प्रमाण पत्र आपको देते हैं कि आप देश विरोधी हो और देश विरोधी काम ये करते हैं। इनका दूसरा अध्यादेश क्या आया है जानते हैं कि दाल, आलू, प्याज की स्टॉक सीमा जो है उसको ख़त्म कर दी गई, यानी कि प्याज, आलू, टमाटर चाहे जितना जो है ये अडानी, अंबानी, विजय माल्या, ललित मोदी, मेहुल चौकसी, ये जैसे की जो औलादें हैं ना, ये चाहे जितना स्टॉक करें इन पर कोई पाबंद नहीं है। ये चाहे जितना स्टॉक कर लें, यानी कि जब किसान का जो है प्याज आलू टमाटर तैयार हो तो ये दो रुपए किलो खरीदें और उसके बाद तैयार होने के बाद जानते हैं ये डेढ़ सौ रुपये किलो बेचें और आप खरीदो। अंधभक्तों को तो खाना नहीं है, ये अंधभगत तो गोबर खाने वाले लोग हैं। ये कचुआ है, कचुआ, कचुआ जानते हैं ना, कचुआ क्या खाता है ये जानते होंगे आप। ये की पैदाइश है, ये चिन्मयानंद के पीछे अपने जो है घर की बा बहन बेटियों को भेज के तेल लगवा लेंगे और इनका जीवन गुजर बसर चलता रहेगा और यही ये करते आए हैं। तीसरा आया है कंटेक्ट फार्मिंग की बढ़ावा, यानी कि पूरी की पूरी तरीके से जैसे इन्होंने रेल बेच दिया, इन्होंने जो है रेलगाड़ियाँ बेच दी, इन्होंने बसें बेच दी, इन्होंने अस्पताल बेच दिया, लाल किला बेच दिया, एयरपोर्ट बेच दिया। अभी तक तो लोग फेंकू बोलते थे, फेंकू, लेकिन अब फेंकू नहीं रह गए, अब ये तो बेचू बन गए। बेचू, बेचू जानते हैं ना आप लोग, अब ये फेंकू से बेचू बन गए। अब सब कुछ इनको बेचना है। अब ये किसानों की जमीन भी बेचना चाहते हैं, ये किसानों की जमीन भी बेचना चाहते हैं। इनके बाप की, इनके बाप की है क्या किसानों की जमीन? जो लठ लेके किसान चलता है ना, इनके लाल वाला जो पिछवाड़ा है उस पर लगा के जब मारेगा तो इनको समझ में आ जाएगा। अभी आपने देखा होगा ना, योगी महाराज, हमारे योगी महाराज कानून लाए थे। कौन सा कानून था जानते हैं? खास करके अंधभक्तों को मैं बता रहा हूं कि योगी कानून लाए थे कि आठ घंटे के बदले अब मजदूरों को बारह घंटे काम करना पड़ेगा। और जब पूरी तरीके से उसका विरोध शुरू हो गया सोशल मीडिया से, ट्विटर से, क्योंकि उस समय तो कोरोना चल रहा था ना। अब इसमें कुछ कबूतर हैं, अंधभगत हैं, ये जो है बंदर, बंदर, ये बंदर बोलते हैं कि फेसबुक पे बोलने से क्या होता है। अरे अंधभक्तों, बंदरों, कुकुरमुत्तों, तुमको नहीं पता है कि उस समय कोरोना चल रहा था, धारा 144 चल रही थी, लेकिन उसके बावजूद भी जब विरोध हुआ तो तुम्हारे जो ये बब्बा है ना, बब्बा योगी महाराज, उस, उसको, उस कानून को वापस कर दिए थे, पता है। अब उसके बाद फिर इन्होंने दूसरा कानून लाया था। दूसरा कानून क्या लाया कुकुरमुत्तों, कि आपको अगर नौकरी मिलेगी तो पाँच साल, पाँच साल आपको क्या करना पड़ा, पड़ेगा जानते हैं कि पाँच साल आपको संविदा पे काम करना पड़ेगा। लेकिन उत्तर प्रदेश के नौजवानों का विरोध, उत्तर प्रदेश के किसानों का विरोध, उत्तर प्रदेश के बेरोजगारों का विरोध, तुम्हारे बाबा को ना थूक के चटा दिया, तुम्हारे बाबा को थूक के चटा दिया। कबूतरों तो तुम्हारी क्या औकात है, तुम तो थूक के नहीं, तुम तो मूत के भी चाटोगे, तुम्हारी यही औकात है और तुम्हारी यही हैसियत है।
कि एक कानून बनाते हो, अरे कम से कम सोच समझ के कानून बनाया करो, अनपढ़ जैसी काम करते हो। कोई अगर नया कानून बनाना है तो कम से कम दस वकील बैठा लिया करो, संविधान विशेषज्ञ बैठा लिया करो। लेकिन तुम संविधान क्या जानोगे, संविधान क्या चीज़ होती है? संविधान को कभी तो तुमने देखा ही नहीं है कि संविधान क्या है। तुम अपने हिसाब से जो है मनुस्मृति के हिसाब से कानून बना देते हो, लेकिन जो संविधान है जब तुम्हारे मुंह पे मारता है तमाचा तो उसको तुम वापस कर लेते हो, क्योंकि तुम्हें तो संविधान पढ़ा नहीं है, अकल तो है नहीं। ये अंध भगत, गंध भगत, कुकुर मुत्ते जो हैं, इनको क्या पता है। तो आज जो इन्होंने कानून नया लाया है अध्यादेश केंद्र सरकार, उसका जिस तरीके से विरोध हो रहा है पूरे देश में, पूरे देश में विरोध हो रहा है। और देख लीजिएगा कि चार दिन के अंदर अगर आप लोग इस तरीके से अगर विरोध करते रहे ना तो इनको वापस करना पड़ेगा। और ये अंधभगत जो ये लाल लाल खजुला रहे हैं, इनको खजुलाने दीजिए, ये कब तक खजुलाएंगे? आज जिस तरीके से आप देखे होंगे कि जैसे ही किसान की आलू तैयार होती है उसका रेट क्या हो जाता है, पाँच रुपए किलो। और जैसे ही कारपोरेट घरानों के जो है कोल्ड स्टोर में पहुंच जाता है उसकी कीमत क्या हो जाती है, चालीस रुपए किलो। आज आलू बिक भी रही है, शायद चालीस रुपए किलो बिक भी रही है। कहाँ कहाँ चालीस रुपए किलो आलू बिक रही है आप लोग बताइए। उसके बाद टमाटर जब किसान का तैयार होता है तो वह टमाटर सड़क पे फेंका जाता है, उसको कोई पूछने वाला नहीं मिलता है। और वही जब वो आप जब जाती है कारपोरेट घराने वालों के पास और वहाँ से वहाँ से जब वो चटनी बन के आती है तो उसकी कीमत कितना होती है, डेढ़ सौ रुपये किलो, डेढ़ सौ रुपये किलो। यही प्याज है कि नासिक से लेके मध्य प्रदेश तक जब पैदा होती है तो सड़कों पे फेंका जाता है। और कितने किसान हैं कि उसको जो है इतना ज़्यादा खर्च आता है कि उसकी खुदाई नहीं कराते, मंडी तक नहीं पहुंचता पहुंचा पाते और खेतों में ही सड़ जाती है। लेकिन यही जब जमाखोरों के यहाँ पहुंच जाती है तो उसकी कीमत कितनी हो जाती है, अस्सी रुपये और सौ रुपये किलो। और देखिएगा कि ज़्यादा से ज़्यादा एक महीने के अंदर, एक महीने के अंदर प्याज सौ रुपये पार करने वाली है और सौ रुपये पार भी करेगी। और यही चाहते हैं ये जो आज बैठे हैं सत्ता में लोग, ये rss के लोग जो सत्ता में बैठे लोग हैं, ये यही चाहते हैं कि पूरे देश के लोगों को नंगा करके कबूतर बना दिया जाए। वो चाहे किसान हो, चाहे नौजवान हो, चाहे बेरोजगार हो, चाहे जो हो, ये सबको कबूतर बनाना चाहते हैं। तो इसलिए आप लोगों से गुजारिश है कि आप लोग जो है आवाज़ बनिए, आवाज़ उठाइए।